Hello friends, welcome to zakia_ka_kitchen। एकदम बाज़ार जैसी खिली खिली चाउमीन घर पर बना सकते हैं। इसकी रेसिपी आज बताऊंगी, तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसको बनाने के लिए हमने 200 ग्राम noodles लिया है। खिली खिली चाउमीन बनाने के लिए noodles का परफेक्टली बॉयल होना बहुत ज़रूरी होता है। इसके लिए हमने 1 लीटर पानी लिया है, जिसे बॉयल करने के लिए रख दिया है। देखिए पानी बॉयल हो रहा है। अब हम इसमें noodles डालेंगे। Noodles को हम ब्रेक नहीं करेंगे और इसे हमें 80% तक कुक करना है। और इसमें 1 चम्मच नमक डाल देंगे। अब थोड़ा सा इसे स्टर कर लें, इसे हमें ज़्यादा नहीं चलाना है। 1 टीस्पून oil डालेंगे ताकि ये आपस में चिपके नहीं। इसे हमें 5-6 मिनट तक बॉईल करना है। देखिए noodles को बॉयल्ड होते हुए 5 मिनट के करीब हो गया है। अब हम इसे चेक करेंगे। एक noodles को हाथ में लेंगे और उसे स्ट्रेच करेंगे और अगर ये टूटेगा नहीं तो इसका मतलब हमारा noodles 80% तक कुक हो चुका है। अब हम इसे स्ट्रेन कर लेंगे। और ठंडे पानी से जल्दी से धो लेंगे इसे। हमने टैप के नीचे इसे ठंडे पानी से धो लिया है। अब हम इसमें 1 टीस्पून oil डालेंगे। Oil को डालकर हम अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि सब पर oil की कोटिंग हो जाए और ये चिपके नहीं आपस में। तो फ्रेंड्स, noodles बॉयल्ड होकर रेडी हो चुके हैं। मैं आपको दिखाती हूँ कुछ सब्जियाँ। 5-6 लहसुन की कलियाँ ली हैं जिन्हें हमने बारीक काटा है। 2 हरी मिर्च ली है, 1 इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, इसे भी हमने बारीक काटा है। 1 प्याज ली है जिसे हमने लंबाई से काटा है स्लाइसेस में। 1 गाजर ली है जिसे हमने लंबाई से काटा है। चाउमीन में लंबाई से कटी हुई सब्जियां अच्छी लगती हैं। पत्ता गोभी ली है और हरी प्याज ली है एक, और एक शिमला मिर्च ली। और कुछ सॉसेज लगेगी। 1 tbsp tomato sauce लिया है, 1 tsp salt लिया है, 1 teaspoon red chilli sauce लिया है, 1 tbsp dark soy sauce लिया है, 1 tbsp green chilli sauce लिया है, 1 tsp vinegar लिया है और एक Maggi Masala लिया है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम कढ़ाई में 2 tbsp oil डालेंगे। हाई हीट पे तेल गरम हो जाए तो इसमें garlic, Ginger और green chilli डालकर आधा मिनट तक सौटे करेंगे। अब इसमें हम onion डाल देंगे। इसे हमें 2 मिनट तक हाई हीट पर फ्राई करना है। इसे हमें गोल्डन ब्राउन नहीं करना है।
अब यहाँ पर हम green onion का बल्ब डाल देंगे। प्याज हल्की सी फ्राई हो गई है। अब हम इसमें सब्ज़ियाँ ऐड करेंगे, पत्ता गोभी, गाजर, शिमला मिर्च। सभी सब्जियों को हम हाई हीट पर दो मिनट तक सौटे करेंगे ताकि सब्ज़ियाँ अच्छे से भुन जाएँ। अब इसमें नमक डालेंगे, विनेगर डालेंगे और एक एक करके सभी सॉसेस डाल देंगे। रेड चिली सॉस डालेंगे, सोया सॉस डालेंगे, आप लाइट सोया सॉस भी ले सकते हैं। green chilli sauce डालेंगे, tomato ketchup डाल देंगे। सब्जियों को हमें पकाना नहीं है, हल्की सी कच्ची रखनी है, तभी हमारी वेज चाउमीन देखने में और खाने में अच्छी लगेगी। ये हमारी सब्जियाँ तैयार हो गई है। अब हम इसमें noodles ऐड करेंगे। अब हम इसे दो चम्मच लेकर मिक्स कर लेंगे इस तरह से। ये हमारी चाउमीन मिक्स हो गई है। अब हम इसमें Maggi Masala ऐड करेंगे। अब हम इसमें half teaspoon black pepper powder डालेंगे। ये हम पहले बताना भूल गए थे। अब इसे भी मिक्स कर लेंगे। ब्लैक पेपर पाउडर से चाउमीन का टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। ये हमारी चाउमीन रेडी हो गई है। अब हम इसमें green onion डालेंगे। अब हम इसे सर्व कर लेंगे। एकदम स्ट्रीट स्टाइल चाउमीन तैयार है। आप घर पे एकदम स्ट्रीट स्टाइल चाउमीन तैयार कर सकते हैं, बहुत ही आसान है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।